सबसे पहले मैं आपको डेमो दिखा देता हूँ। आप देखेंगे techno Vedant website को मैंने ओपन करा है, ऊपर आप डोमेन नेम देख सकते हैं और दूसरा है मेरा सब डोमेन coupon dot technovedant. जो मेरी मेन वेबसाइट है उसमें मुझे गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिला है, तो ऑटोमेटिकली मुझे मेरे सब डोमेन में भी गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिल गया है। इसके लिए मुझे किसी भी तरह का कोई अप्रूवल लेने की ज़रूरत नहीं पड़ी। अब कोई भी अगर मैं डाउनलोड लिंक देता हूँ, अब डिपेंड करता है कि आप डाउनलोड लिंक किस चीज़ का दे रहे हैं, आपकी निश क्या है, क्या आप मोड एपीके, कोई भी फाइल, पीडीएफ, ई बुक, कुछ भी अगर आप देना चाहते हैं अपने व्यूअर्स को, अपने सब्सक्राइबर्स को, जैसे मैं देता हूं, तो उसका आप एक डाउनलोड लिंक क्रिएट करते होंगे। और जैसे ही यहाँ पे मैंने एक डेमो लिंक दे रखा है, इस पे मैं क्लिक करूंगा, यहाँ जो टाइमर चल रहा है उसकी वजह से मुझे इस पेज में गूगल एडसेंस के इंप्रेशन तो मिल रहे हैं, प्लस अब ये जो दूसरे पेज में रीडायरेक्ट करेगा, यहाँ पे अभी ऐड नहीं आ रही क्योंकि अभी मैंने ये क्रिएट करा है, तो जो ये टाइमर चल रहा है उतनी देर इस पेज में भी कोई विजिट करेगा, तो इधर ऐड से भी इंप्रेशन मिलेंगे, प्लस अगर कोई क्लिक करता है तो उसका बेनिफिट मिलेगा। क्लिक here लिखा आया और नीचे आप देखेंगे प्लीज वेट लिखा है, तो इसके नीचे और ऊपर भी ऐड होगी। अभी मैं आपको क्लियर दिखाऊंगा। आप देखेंगे मेरी एक वेबसाइट है technovedant डॉट कॉम, जैसे ही मैं डाउनलोड के ऊपर क्लिक करूंगा ये रीडायरेक्ट करेगा मेरी कूपन वाली, मतलब मेरे सब डोमेन में। यहाँ पे भी टाइमर चल रहा है, इधर भी ऐड आ रही है और जैसे ही टाइमर फिनिश होगा मैं क्लिक here पे क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे ऊपर नीचे दोनों तरफ ऐड आ रही है। और जैसे ही मैं क्लिक here पे क्लिक करूंगा यहाँ पे फिर से ऐड आई, क्लोज करा और उसके बाद मेरी फाइल यहाँ से डाउनलोड हो गई। आप देखेंगे एक साथ आप दो वेबसाइट में traffic भेज सकते हैं, पर आपके कंटेंट में उतना दम होना चाहिए कोई इतनी देर इंतजार करे और उसको डाउनलोड करने की एक्साइटमेंट रहे। जैसे मैं यूट्यूब में वीडियोस बनाता हूं और कुछ डाउनलोड लिंक अपनी वेबसाइट के दे देता हूं, तो जिसका इंटरेस्ट होगा वो उस डाउनलोड लिंक पे क्लिक जरूर करेगा। एक साथ दो वेबसाइट में traffic, इसको जानने के लिए वीडियो पूरा देखें, स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें बताऊंगा। सबसे पहले आपके पास गूगल एडसेंस का अप्रूवल होना चाहिए। एक वेबसाइट में है तो फ्रेंड्स उसके बाद आप जितने भी सब डोमेन्स क्रिएट करेंगे उन सब में ऑटोमेटिकली आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलता रहेगा। दूसरा पॉइंट, आपको सब डोमेन क्रिएट करना आना चाहिए। थर्ड पॉइंट, पीएचपी के वर्जन और एक्सटेंशन को आपने चेक करना है, वो भी मैं बताऊंगा। उसके बाद उस प्लगइन को आप इंस्टॉल करेंगे, उसके अंदर क्या सेटिंग्स करनी है, किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट है, सारी चीज़ें मैं आज के वीडियो में बताऊंगा। बस इस वीडियो के साथ जुड़े रहे। सबसे पहले आप अपने वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में जाएंगे। जिस वेबसाइट में अगर आपने मल्टीपल वेबसाइट्स को ऐड करा है तो उस वेबसाइट को सिलेक्ट करें जिसका सब डोमेन क्रिएट करना चाहते हैं। आप डायरेक्ट इस पेज में आ जाएंगे। लेफ्ट साइड में आपको ऑप्शन दिख रही है डोमेन्स की, इसके ऊपर जाएंगे और सब डोमेन्स के ऊपर आपने क्लिक करना है।
अब यहाँ पे आप सब डोमेन क्रिएट करें। फॉर एग्जांपल मैंने फ्री लिख दिया, आपके केस में कोई भी हो सकता है। और आगे मेरी मेन वेबसाइट आ रही है, क्रिएट के ऊपर मैंने क्लिक करा। आप देखेंगे कुछ ही सेकंड में मेरा सब डोमेन क्रिएट हो गया। अभी तो सिर्फ मेरा सब डोमेन क्रिएट हुआ है, ना तो एसएसएल एक्टिवेट हुआ है ना ही वर्डप्रेस। अगर आपको ये पार्ट पता है तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, जिनको नहीं पता उनके लिए मैं बता रहा हूँ। डैशबोर्ड दिख रहा है आपको, डैशबोर्ड के ऊपर आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ पे लिखा है वर्डप्रेस डैशबोर्ड, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और सबसे ऊपर आपको ऑप्शन मिलेगी। जैसे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपका सब डोमेन आएगा। मैंने फ्री वाले सब डोमेन पे क्लिक करा। सेकंड ऑप्शन है इंस्टॉल वर्डप्रेस, इंस्टॉल के बटन पे आप क्लिक करेंगे। अब यहाँ से आपको टाइटल देना है। मैंने एग्जाम्पल के लिए फ्री लिख दिया। उसके बाद एज इट इज़ आप इसे रहने दें। अब यहाँ पे आप अपना एडमिन यूजर नेम और पासवर्ड देंगे। जब भी हम वर्डप्रेस के डैशबोर्ड में लॉगिन करते हैं तो वहाँ पे यूजर नेम और पासवर्ड लगता है, तो वही यूजर नेम और पासवर्ड आपने यहाँ से क्रिएट करना है। यूजर नेम पासवर्ड क्रिएट करने के बाद आपने एडवांस में जाना है। उसके बाद यहाँ से आपको एच टी टी पी एस करना है, अगर आपकी होस्टिंग प्रोवाइडर ने आपको एस एस एल सर्टिफिकेट दे रखा है तो। और यहाँ से फ्रेंड्स आपने अपने सब डोमेन को सिलेक्ट करना है। बाकी चीज़ें आप एज इट इज़ ऐसे ही रहने दें और नेक्स्ट के ऊपर आपने क्लिक करना है। इसको भी आप एज इट इज़ ऐसे रहने दें। लैंग्वेज चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। बाकी अगर आप चाहते हैं कि आप ऑटोमेटिक अपडेट को टर्न ऑफ कर दें या फिर आपकी अपडेट ऑटोमेटिकली ऑन हो जाए तो आप इस पे सिलेक्ट करें। अगर आप चाहते हैं कि सिर्फ माइनर वर्जन ही इंस्टॉल हो तो आप इसको बाय डिफॉल्ट ऐसे रहने दें और उसके बाद आपने इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देखेंगे मेरा सब डोमेन शो कर रहा है, एसएसएल सर्टिफिकेट नीचे देखेंगे आप मेरा एक्टिवेट हो चुका है और एच टी टी पी एस भी मेरा ऑन है। एडिट वेबसाइट में जाके देखते हैं क्या ये अभी एक्टिवेट हुआ या फिर नहीं। यहाँ पर आप देखेंगे डैशबोर्ड मेरा ओपन हो गया। फुल स्क्रीन पे यहाँ से मैं फुल स्क्रीन को डिसेबल कर दूंगा और यहाँ पे फ्रेंड्स एक बार साइट विजिट करके देखते हैं साइट ओपन हो रही है कि नहीं। आप देखेंगे मेरी वेबसाइट ओपन हो गई। गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको ज़रूर मिला होगा। लेफ्ट साइड में साइट्स दिख रहा है, इसके ऊपर जाएंगे और सबसे नीचे, मतलब मेरी तो लिस्ट शो कर रही है, आपके केस में एक वेबसाइट है, दो है, तो आपने उस वेबसाइट के आगे जो एरो बना है उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे। पेज को नीचे करेंगे और यहाँ लिखा है शो डिटेल्स, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ पर आप देखेंगे ऐड सब डोमेन की ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक करने के बाद आपने पेस्ट करना है और ये एच टी टी पी एस जितना भी है सारा आप हटा देंगे, सिर्फ आपका सब डोमेन आना चाहिए और ऐड के ऊपर आप क्लिक कर देंगे। आप देखेंगे मेरा सब डोमेन यहाँ पे ऐड हो चुका है। पर अभी भी आपको गूगल एडसेंस का पूरा अप्रूवल नहीं मिलेगा। हो सकता है आपकी वेबसाइट में कभी एड्स आए और कभी एड्स ना भी आए, तो यहाँ पे भी फ्रेंड्स आपको ads dot T X T add करनी पड़ेगी जो आपकी मेन वेबसाइट है। मेरे केस में technovedant डॉट कॉम है, मैंने इसको यहाँ से सिलेक्ट करा, डैशबोर्ड में गया, फाइल मैनेजर में गया, उसके बाद public underscore H T M L के ऊपर मैंने क्लिक करा। अब यहाँ पे फ्रेंड्स आपने ads dot T x T को ज़रूर इंस्टॉल करा होगा, तो यहाँ से आपने इसे राइट क्लिक करके डाउनलोड करना है। पेज को ऊपर करेंगे तो आपको यहाँ पे अपना फोल्डर मिल जाएगा सब डोमेन वाला। फ्री सब डोमेन अभी मैंने आपके सामने क्रिएट करा है, उस फोल्डर को आपने ओपन करना है। ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको एक बटन मिल रहा है अपलोड का, इसको आपने क्लिक करना है। यहाँ से आप फाइल को सिलेक्ट करेंगे और जो ads.txt है उसको आप यहाँ पे अपलोड कर देंगे। यहाँ पर आप देखेंगे मेरे सब डोमेन में भी ads.txt आने लग गई। अब इसके बाद फ्रेंड्स आप गूगल एडसेंस में जाके एड्स क्रिएट करें और उसके कोड को आप अपने सब डोमेन में कहीं पे भी पेस्ट कर सकते हो और आपके कुछ ही टाइम के अंदर एड्स शो करने लग जाएगी। ये तो हुआ सब डोमेन और गूगल एडसेंस का प्रोसेस। अब हम जाते हैं पीएचपी में। उसके लिए लेफ्ट साइड में सबसे पहले तो उसी वेबसाइट को आप सिलेक्ट करें, अगर आपकी मल्टीपल वेबसाइट्स है तो लेफ्ट साइड में आपको ऑप्शन मिलेगी सबसे नीचे एडवांस्ड की, इसके ऊपर जाएंगे। सेकंड ऑप्शन मिल रही है पीएचपी कॉन्फ़िगरेशन, इसको आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे पीएचपी वर्जन लिखा है, कम से कम आपका 7.4 पीएचपी वर्जन ज़रूर होना चाहिए, नहीं है तो 7.4 करें और उसे अपडेट कर दें। फिर जाएंगे आप पीएचपी एक्सटेंशन में, यहाँ से आपने ION cube underscore loader इसको आपने टिक ज़रूर करना है। अगर ये अनटिक है तो इसे टिक ज़रूर करें और उसके बाद सेव के ऊपर आपने क्लिक करना है। अब बारी आती है कि प्लगइन को इंस्टॉल करके उसकी सेटिंग्स करना, जहां से आपकी इनकम स्टार्ट होगी। जो आपकी मेन वेबसाइट है उसके अंदर भी सेम वही प्लगइन होना चाहिए जो आपके कस्टम डोमेन वाली वेबसाइट है, दोनों के अंदर सेम प्लगइन होने चाहिए। उसके लिए आपने प्लगइन्स में जाना है, ऐड न्यू में जाएंगे, अपलोड प्लगइन के ऊपर आपने क्लिक करना है और यहाँ से चूज फाइल पे क्लिक करें। यहाँ से ये प्लगइन है, इस प्लगइन को आप अनजिप करेंगे तो ये फोल्डर आएगा। इस फोल्डर को ओपन करेंगे तो फ्रेंड्स ओपन करने के बाद आपको मेन प्लगइन मिलेगा और उसकी की भी मिलेगी। सबसे पहले तो आपने प्लगइन को इंस्टॉल करना है। यहाँ से आप एक्टिवेट करें। एक्टिवेट करने के बाद आप देखेंगे प्लगइन मेरे साइड में शो कर रहा है, इसको यहाँ से क्लिक करेंगे। अब आपसे ये लाइसेंस की मांग रहा है। यहाँ से मैं लाइसेंस की डाल चुका हूँ और आप देखेंगे ऊपर मेरे पास काफ़ी सारी ऑप्शंस आ गई। जनरल लिंक्स को आप एज इट इज़ ऐसे ही रहने दें। यहाँ पे आप अपने लिंक क्रिएट करेंगे, वो मैं अभी थोड़ी देर में बताऊंगा। उसके बाद सीधा आप टेम्पलेट्स में आ जाए, बाकी और सेटिंग्स भी मैं बताऊंगा। यहाँ पे आपको काफ़ी सारे टेम्पलेट मिलेंगे, पर आप टेम्पलेट वन पे सेट रहने दें। यहाँ से फ्रेंड्स पेज को नीचे करेंगे। अब आप यहाँ पे अपना टाइमर सेट करें, आप किसको कितनी देर होल्ड कराना चाहते हैं, 10 सेकंड, 15 सेकंड, 5 सेकंड, 30 सेकंड, तो वो टाइमर आप यहाँ से सेट कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए मैं इसको यहाँ पे अभी 5 कर रहा हूँ, आप इसको एज इट इज़ ऐसे रहने दें। ये करने के बाद फ्रेंड्स पेज को नीचे करेंगे, इसको यहाँ से आपने रिमूव करके अपनी वेबसाइट का लोगो ऐड करना है। अपलोड लोगो के ऊपर आप क्लिक करेंगे, अपलोड फाइल में जाएंगे, सिलेक्ट फाइल पे क्लिक करेंगे और ऑलरेडी मैं ये चीज़ें क्रिएट कर चुका हूँ तो यहाँ से डायरेक्ट मैं इसे अपलोड करूँगा। पर इसका साइज़ क्या है मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ, जिससे आपके लिए समझना थोड़ा ईजी हो जाएगा। इसी साइज़ की आप क्रिएट करें।
यहाँ पर आप देखेंगे 230 बाय 30 पिक्सल की मैंने ये छोटे-छोटे बैनर क्रिएट कर रखे हैं और वो बैनर कौन से हैं मैं आपको ये भी दिखा देता हूँ। ये मैंने अपनी वेबसाइट का नाम रखा है, please wait, I am not a robot, download और क्लिक here. इस तरह के आपको क्रिएट करने हैं। यहाँ पर आप देखेंगे मैं इस तरीके से ऐड कर चुका हूँ। आप छोटे-छोटे बैनर क्रिएट करें, बटन्स क्रिएट करें और उसको ऐसे अपलोड कर दें। ये सेटिंग करने के बाद आप सेव के ऊपर ज़रूर क्लिक करें। अब यहाँ पे ऑप्शन आ रही है एडवर्टीजमेंट की। जब आपका गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको मिल जाएगा अपने कस्टम डोमेन में, तो वहाँ से फ्रेंड्स आप अपने गूगल एडसेंस के कोड को जनरेट करेंगे और यहाँ पर आप पेस्ट करेंगे। Top before top after, bottom before bottom after, मतलब आपके जो बटन है उसके ऊपर और नीचे एड्स आएंगे। जब आप क्लिक करेंगे पेज नीचे होता है तो नीचे लिखा आता है प्लीज वेट और उसके बाद डाउनलोड लिखा रहा था, तो उसके ऊपर और नीचे वहां पे भी एड्स आएंगी। तो अगर आप चारों तरफ ऐड देना चाहते हैं तो चारों बॉक्सेस में करें, नहीं तो एक ऐड देने से भी आपका काम चल जाएगा। यहाँ पे मैं बिफोर में दे दूंगा और इधर मैं आफ्टर में दे दूंगा। आप अपने अकॉर्डिंगली दे सकते हैं कहीं पे भी। मैंने सेव के ऊपर क्लिक करा, मैंने कोड भी ऐड कर दिए, टेम्पलेट्स की जो सेटिंग थी मैंने आपको वो भी बता दी। अब बारी आती है जनरल सेटिंग्स की। यहाँ से आप इसको ऐसे ही टिक रहने दें, रैंडम ऑल पोस्ट पे रहने दें, कोई भी पोस्ट ओपन हो जाएगी। और मेन काम आता है अब यहाँ से फ्रेंड्स आपने अपने सब डोमेन को ओपन करना है। यहाँ से आप पूरा कॉपी करेंगे। कॉपी करने के बाद आपकी जो मेन वेबसाइट है जिसके अंदर आप ऑलरेडी इस प्लगइन को इंस्टॉल कर चुके हैं या करने वाले हैं, तो यहाँ पे फ्रेंड्स आपने जनरल सेटिंग्स में आना है, पेज को नीचे करना है और यहाँ पे लिखा है सेकंड Safelink यूआरएल। यहाँ पे आप अपने कस्टम डोमेन को ऐड कर देंगे। ऐड करने के बाद आप सेव के ऊपर क्लिक करेंगे। आप यहाँ से किसी वेबसाइट के लिंक को भी कॉपी कर सकते हैं अगर आप अपने किसी व्यूअर को किसी वेबसाइट में रीडायरेक्ट कराना चाहते हैं। अगर कुछ डाउनलोड कराना चाहते हैं तो उसे वर्डप्रेस में अपलोड करें, जिप फॉर्मेट में उसके यूआरएल को कॉपी कर ले। मैं इस फाइल की बात कर रहा हूँ, अगर मैं किसी को डाउनलोड कराना चाहता हूँ जिप फाइल को तो इसके यूआरएल को मैं कॉपी कर दूंगा। अभी मैंने यूआरएल कॉपी करा है क्योंकि मैं इस फाइल को डाउनलोड कराना चाहता हूँ। अगर आप किसी वेबसाइट या किसी पेज में रीडायरेक्ट कराना चाहते हैं इस यूआरएल को कॉपी करेंगे। अब यहाँ पे आना है, जनरेट लिंक के ऊपर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे फ्रेंड्स आप इस लिंक को पेस्ट करें, जनरेट के ऊपर क्लिक करें और जो ये लिंक है, शॉर्ट लिंक है, इसको आप यहाँ से कॉपी करें। कॉपी करने के बाद मैं इसे ओपन करूंगा। यहाँ पे मैंने पेस्ट करा और एंटर प्रेस करा। अब आप देखेंगे टाइमर मेरा 10 सेकंड का चल गया। थोड़ी देर में यहाँ ऐड आ जाएगी और उसके बाद जैसे ही ये टाइमर खत्म होगा फ्रेंड्स, यहाँ पे एक बटन आएगा क्लिक here. अब नीचे भी आपके ऐड आएगी। डाउनलोड पे करा, अब देखेंगे Techno Vedant से फ्री Techno Vedant पे ये रीडायरेक्ट कर गया।
क्योंकि यहाँ पे भी मैंने फाइव सेकंड्स का टाइमर लगाया था। और क्लिक here पे क्लिक करा, यहाँ पे जब मैं पोस्ट लिखूंगा तो वो पोस्ट दिखाई देगी जो अभी मैंने नहीं लिखी, और डाउनलोड पे जैसे ही मैं क्लिक करूंगा तो आप देखेंगे मेरी फाइल यहाँ से डाउनलोड हो गई। इस तरीके से आप अपनी दो वेबसाइट के अंदर traffic भेज सकते हैं। पेड प्लगइन है फ्रेंड्स, कोई हज़ारों रुपए नहीं देने, टू नाइन्टी नाइन रुपीज़ देने और लाइसेंस की के साथ। उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।